नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं बकसर खबर सामने का दरीस रामेश्वर मंदिर राम रेखा घाट बकसर का है आज 18 जुलाई को सावन की पहली सोमवारी है आप सभी दर्सकों को बक्सर खबर की टीम की तरब से सावन की पहली सो मुआरी की हार्दिक शुब कामनाए आप अभी इस दिरिस में भगवान रामिस्वर नाथ के दर्सन कर सकते हैं इसको हमने आपके लिए जूम करके सूट किया है पहली सो मुआरी की सुबही सुबह पांच बजे यह दिरिस रामिस्वर मंदिर रामरेखा घाट का है आप घर बेठे बक्सर के पौरानिक सुव मंदिरों के दर्सन कर सकें यह पूरे सावन हमारी कोशिस रहेगी इसी कड़ी के तहट आज पहली सो मुआरी को रामिस्वर मंदिर में दर्सन पूजन जलावी से करते सरधालों की यह तस्वीर भगवान अपने भक्तों के बीना अधूरे हैं ऐसा हमारे सास्तर कहते हैं आप जब इस भीड को देख रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा यह पावन मौका सावन की पर्थम सो मुआरी पर रामिस्वर नाथ मंदिर से अभी आपने गर्वगदी की तस्वीरे देखी उसके बाहर भगवान नंदी से अपनी मांग रखते सरधालू भक्त यहां सबसे अधिक चहल पहल महिलाओं की देखी जाती है हलाकि बाबा भोले नाथ की पुजा अर्चना करने के लिए बहुत सारे बिधी विधान नियमों की पावंदी नहीं है इसलिए जब भी सावन का महिना सुरू होता है सरधालू बड़ी संख्या में पहुँचते हैं और इसमें यूवा बच्चे सभी लोग अपनी मस्ती के हिसाब से सादा जल चढ़ाईए या बैठ करके वहां अराधना कीजिए आप देख रहे हैं इस दिर से में कुछ लोग बैठ कर जब भी कर रहे हैं भीड भार से दूर महिला सरधालू की अगर बात हम यहां न करें तो सब कुछ बेमानी है क्योंकि उनकी वज़े से ही आस्था का या महापर्व देखने लाइक होता है रामरेखा घाट के आसपास दुकाने भी सज गई है और सरधालू महिलाएं वहां खरेदारी करती है इससे उनकी भी रोजी रोटी चल जाती है अपने भारती यह परंपरा की यह सबसे बड़ी सुन्दर और अच्छी खासियत है इसकी वज़ा से सिर्फ एक नहीं अनेक पर लेते हैं और भगवान भोले की आराधना करते हैं भगवान सिर्फ यही प्रेडा देते हैं आप बिल्कुल साधे जीवन सदा जीवन बतीत करें आप देख रहे हैं मंदिर में मौजूद महिला सरधाल हुएं भक्त चलते चलते हम आपको एक बारा और सावन की सुबकामनाय दे देते हैं यह द्री से रामेश्वर मंदिर रामरेखा घाट बक्सर को पर्थम सुमवारी का है धन्यवाद